Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Counseling के थ्रू अगर आप MBBS, bds, ayush, वेटनरी या अन्य किसी course में admission लेना चाहते हैं तो कॉलेज का सिलेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यानी कि आपको एक ऐसी कॉलेज चुननी है जिसमें सब कुछ फैसिलिटी हो, क्योंकि उस कॉलेज में आपको साढ़े पांच साल तक course करना है, उसके साथ साढ़े पांच साल तक रहना है, तो कॉलेज अच्छा होगा तभी आप अच्छी स्टडी कर पाएंगे। कॉलेज चुनते समय आपको काफी चीजों का ध्यान रखना है, जैसे कि आपका स्टेट है, आप कौन से स्टेट में admission लेना चाहते हैं, वो आपके स्टेट से कितनी डिस्टेंस पर है, उस कॉलेज की fees कितनी है, उसमें बॉन्ड कितना है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, उसको अगर हम लेते हैं तो उसकी रैंकिंग क्या है, तो ये सब आपको जानकारी होनी चाहिए इन बातों के बारे में, तभी आप एक अच्छी कॉलेज का सिलेक्शन कर पाएंगे और अच्छी तरह से आप अपना course कर पाएंगे। क्योंकि ये जो course होता है बहुत ही लंबा होता है और लंबे course के दौरान अगर आप अच्छे medical college से अगर course करते हैं तो वो आपके लिए आगे पीजी में भी काम आता है ये स्टडी, और आगे आपके फ्यूचर में लाइफ में भी काम आता है। तो आपको जब भी Counseling के थ्रू किसी भी medical college में admission लेना है या फिर किसी भी course में admission लेना है तो आप यही समय है आपके लिए कि आपको ध्यान से सब कुछ करना है, Counseling ध्यान से करनी है, कॉलेज एक ऐसा कॉलेज सेलेक्ट करना है जिसमें सारी सब कुछ फैसिलिटी हो और fees वगैरह का भी ध्यान रखना है, क्योंकि आजकल काफी सारी fees हैं, कुछ स्टेट में बहुत ज्यादा fees हैं। admission लेते समय इन बातों का ध्यान नहीं रखा जाता है, लेकिन admission लेने के बाद हमें पता लगता है कि हम तो, अ, इतनी सारी fees अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे। तो ये सारी चीजों का आपने ध्यान रखना है। तो ये सारी जानकारी के लिए ये आपको जानकारी एक ही जगह एक ही प्लेटफॉर्म पर सारी जानकारी मिल जाए, इसके लिए हमने बुक पब्लिश की है। ये book all india quota, state, ayush, veterinary सभी के लिए ये बुक अवेलेबल है और इसमें हमने ये सारी फैसिलिटी दे रखी है। आप जब 23 के लिए चॉइस फिल करेंगे तो ये इन सब बातों का आप ध्यान रख के चॉइस फिल कर सकते हैं। तो इसमें जो हमने फैसिलिटी दे रखी है, ये बुक all india quota 15% के लिए है, AIIMS की जानकारी है इसके अंदर, JIPMER की इसमें सारी जानकारी है, ESIC, DU और IP Internal quota की Counseling MCC द्वारा करवाई जाती है, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन है, BHU, AMU, Deemed University, AFMC, central pool quota के बारे में इसमें पूरी Counseling में ये सारे के सारे इंस्टीट्यूट कवर किए गए हैं। इसमें जो टॉपिक्स कवर किए गए हैं, इसमें कैटेगरी वाइज Cutoff दी गई है 4 साल की, इसमें round wise, college wise Cutoff दी गई है, 4 साल की Cutoff दी गई है, एक चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 के लिए जिसकी हेल्प से आप अपना डिजायर्ड कॉलेज ले सकते हैं। इसके बाद में बॉन्ड की कॉलेज वाइज डिटेल्स है, fees की कॉलेज वाइज डिटेल्स है, सीट्स की कॉलेज वाइज डिटेल है। इसके बाद में registration प्रोसेस बताया गया है कि कैसे कैसे आपको registration करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है, और भी सारी इसमें बहुत कुछ फैसिलिटियां इस बुक में दे रखी है, क्योंकि 365 पेजेस की ये बुक है, तो ई बुक है ये आपके लिए ये काफी हेल्पफुल रहेगी। अब इसमें बात करते हैं कि चॉइस लिस्ट किस प्रकार से दे रखी है, आपको इस चॉइस लिस्ट से कैसे फायदा होगा वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो इस बुक में all india quota के लिए चॉइस फिल के लिए लिस्ट दे रखी है, जिसमें AIIMS, JIPMER सारे शामिल हैं। तो इसमें हमने इंस्टीट्यूट का प्रायोरिटी वाइज ऑर्डर दे रखा है। इस प्रायोरिटी में पहले इसमें आपको फिल करना है, second ये number, third number, fourth number. तो इस प्रकार से ये प्रायोरिटी दे रखी है कि इस प्रायोरिटी में आपको ये फिल करना है। नेम ऑफ इंस्टीट्यूट, कौन से इंस्टीट्यूट को आपने पहले रखना है, वो कौन से ईयर में स्टेब्लिश हुआ, ये आपको ध्यान रखना है। जितना ओल्ड इंस्टीट्यूट होगा वो आपके लिए काफी फायदेमंद रहेगा। कौन से स्टेट में है, आपके स्टेट से कितनी दूरी है उस स्टेट की जिस कॉलेज को आप पहले सिलेक्ट कर रहे हैं। उसके बाद उसकी fees क्या है, क्योंकि महाराष्ट्र, एमपी, पंजाब जैसे स्टेट्स की काफी ज्यादा fees है, अगर आप अफोर्ड नहीं कर पाएंगे तो फिर admission लेने के बाद में दिक्कत हो जाएगी। उनमें बॉन्ड कितना है, इन इंस्टीट्यूशन में, इन इंस्टीट्यूट में बॉन्ड कितना है, ये सारी डिटेल्स इसमें हमने दे रखी है चॉइस लिस्ट के दौरान। तो इस चॉइस लिस्ट की हेल्प लेकर के आप चॉइस फिल कर सकते हैं, आप इसके अकॉर्डिंग एक अपनी लिस्ट तैयार कर सकते हैं। ये आपको काफी हेल्प करेगी इसमें, क्योंकि इसमें पूरी जानकारी है चॉइस आपको कैसे, कौन सी कॉलेज पहले फिल करनी है, कौन सी कॉलेज बाद में फिल करनी है, और साथ-साथ इसमें स्टेट वगैरह के बारे में भी जानकारी दे रखी है हमने। इसके बाद में इसमें Seat Matrix भी दे रखी है, यानी कि कौन से ईयर में कौन सा कॉलेज स्टेब्लिश हुआ था, कौन से स्टेट में है, उसकी fees कितनी है, उसमें सीटें कितनी हैं। जो अभी नई कॉलेजों में नई seat इंक्रीज हो रही हैं, नई स्टेब्लिश हो रही हैं कॉलेजें, उनके बारे में मैं सेपरेट वीडियो भी बनाता रहता हूं और इस बुक में भी दिया गया है न्यू कॉलेजेस के बारे में। और जैसे जैसे कॉलेजेस इंक्रीज होती रहती हैं वैसे मैं वीडियो भी बनाता रहता हूं। इसके बाद में इसमें category wise, college wise, round wise cut off दे रखी है 4 साल की, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको first round में कौन सा कॉलेज मिल सकता है, second राउंड में कौन सा कॉलेज मिल सकता है। इस बार आपने देखा है कि 10 मार्क्स Cutoff अप जाने की संभावना है, तो आप इसमें 10 मार्क्स, अपने 10 मार्क्स में आप अपने मार्क्स में 10 मार्क्स माइनस करके फिर जो कॉलेज माइनस करने के बाद मिला है, जैसे पहले 625 पर मिला है तो ये कॉलेज अभी 635 पर या 630 पर मिल सकता है। तो इस प्रकार से आप इसमें अपना एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से राउंड में कहां तक कॉलेज मिल सकती है इसमें। इसके बाद में इसमें AIIMS की Cutoff भी दी गई है, सारे AIIMS की राउंड वाइज Cutoff दी गई है, Deemed University की भी Cutoff, उसकी fees के बारे में समझाया है, उसके प्रोसेस के बारे में समझाया गया है, वो कहाँ लोकेटेड है, हॉस्टल fees क्या है उसकी, ये सब कुछ इंफॉर्मेशन आपको इस all india quota की बुक में available है। इसमें DU और IP कोटा जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के और इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के लिए 85% कोटा के लिए Counseling MCC द्वारा करवाई जाती है, उसके बारे में भी समझाया गया है, और ESIC के बारे में भी उसकी Cutoff, seat, process के बारे में समझाया गया है इसमें।
एक फ्लो चार्ट के द्वारा। वैसे तो मैंने इसमें अलग अलग first round का, second राउंड का सारा रूलिंग बता रखा है। first round में आपको कब seat छोड़नी है, second में कब छोड़नी है, mop up में कब seat लेनी है, कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, कौन से नहीं हैं, उसके बारे में भी बता रखा है इसमें। फिर भी मैंने इसमें एक फ्लो चार्ट दे दिया है जिसके थ्रू आप देख सकते हैं कि first round में आपको seat मिलने पर आप क्या क्या एक्शन कर सकते हैं, second राउंड में seat मिलने पर आप क्या क्या एक्शन कर सकते हैं। तो ये फ्लो चार्ट से भी मैंने इस Counseling के प्रोसेस को समझा दिया है। तो ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा, अच्छी तरह आपको Counseling का प्रोसेस समझ में आ जाएगा इसमें। इसके बाद इसी प्रकार से State quota की बुक है जिसमें सभी स्टेट्स के बारे में यही टॉपिक कवर किए गए हैं। कॉलेज वाइज Cutoff दी गई है, राउंड वाइज Cutoff दी गई है, इसमें फोर इयर्स की Cutoff है, चॉइस लिस्ट भी दी गई है, हर एक स्टेट की बॉन्ड की डिटेल है, fees की डिटेल है, इसमें सीट्स की डिटेल है, registration प्रोसेस अलग अलग स्टेट का अलग अलग समझा रखा है, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स अलग अलग स्टेट के लिए क्या है, और इसमें अदर इंफॉर्मेशन भी मैंने दे रखी है। 540 पेजेस की ये eBook है। इसके बाद में स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दे रखी है स्टेट की बुक में, कौन से स्टेट में कितना बॉन्ड है, कितना रूरल बॉन्ड है और कितना डिसकंटिन्यू बॉन्ड है, इसके बारे में बता दिया है इस बुक में। स्टेट वाइज सारी डिटेल दे रखी है, जैसे कि एक स्टेट का एग्जांपल ले लें हम, इसमें Seat Matrix वगैरह उसका प्रोसेस क्या है, इसके बाद में उसकी Cutoff क्या रही है राउंड वाइज, और इसमें कैटेगरी वाइज Cutoff क्या रही है, जैसे हर एक स्टेट के बारे में बता रखा है, हर एक कॉलेज के बारे में स्टेट वाइज बता रखा है इसमें। इसके बाद में private कॉलेजेस के बारे में बता रखा है, कौन सी private कॉलेज की क्या fees है, कितनी Cutoff गई है उसकी और उसमें admission कैसे ले सकते हैं। इसके अलावा स्टेट वाइज बता रखा है मैंने कौन से स्टेट में क्या रूल्स हैं, क्या fees है उसकी, कितना हमें fees डिपॉजिट करना पड़ेगा। स्टेट की बुक में ओपन स्टेट के बारे में अच्छी तरह जानकारी दी गई है, कौन कौन से स्टेट में आप ओपन कोटा के तहत जिन कैंडिडेट के Marks कम है private कॉलेज में अदर स्टेट में admission लेना चाहते हैं तो वो कौन से स्टेट में admission ले सकते हैं, उनकी fees क्या है, प्रीवियस ईयर की Cutoff क्या रही थी, तो आपको कहाँ पर कॉलेज मिल सकता है। fees में थोड़ा बहुत ही अंतर होता है इंक्रीज होने में हर साल में। तो ये सारी जानकारी दे रखी है इस बुक के अंदर, स्टेट वाली बुक में। अब इसमें ayush और वेटनरी के लिए भी ये सेम फैसिलिटी है इस बुक में, two two hundred twenty four pages की ये eBook है। इसके अंदर bms के बारे में समझाया, bhms, bsms, bums, वेटनरी के बारे में समझाया गया है, all india quota, central university, इसके बाद में Deemed University, इन सब के बारे में इस ayush और वेटनरी की बुक में भी समझाया गया है। इसमें भी कॉलेज वाइज Cutoff दी गई है, राउंड वाइज Cutoff दी गई है, कैटेगरी वाइज Cutoff चार साल की दी गई है, चॉइस लिस्ट दी गई है कि आपको ayush वेटनरी के लिए कैसे चॉइस फिल करनी है 2023 के लिए।
इसमें seat दे रखी है, registration प्रोसेस बता रखा है और और भी काफी सारी इंफॉर्मेशन हमने इसमें दे रखी है कि आपको कॉलेज चॉइस करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। ये स्टेट, all india quota सभी की बुक में इस प्रकार की इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अगर आप all india quota में admission लेने की सोच रहे हैं, उसकी जानकारी लेना चाहते हैं तो all india quota की बुक डाउनलोड कर सकते हैं। स्टेट्स वगैरह के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, स्टेट की बुक डाउनलोड कर सकते हैं। ayush वेटनरी की जानकारी लेना चाहते हैं तो इनकी बुक आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आप हमारे चैनल chopra education पर विजिट करेंगे। जो आप ये वीडियो देख रहे हैं उसमें यहाँ पर आपको मोर का ऑप्शन मिलेगा। मोर के ऑप्शन पर आप जैसे ही इसमें क्लिक करेंगे तो आपको ये यहाँ पर हर एक बुक का लिंक दिया गया है। यहाँ इस लिंक पर जिसकी भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। इस पर टच करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे तो आप इसके लिंक पर पहुंच जाएंगे और वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारे इसको वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, chopra education डॉट इन की वेबसाइट से। जैसे ही आप ये वेबसाइट टाइप करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। कहीं भी आप या तो आप Counselling बुक पर क्लिक करेंगे तो सारी बुकों का लिंक आ जाएगा, या फिर यहाँ पर आप ये क्लिक कर सकते हैं। इसमें जो हमने यहाँ दे रखा है यहाँ पर कहीं भी आप क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पर कहीं भी क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद में डाउनलोड लिंक पर आप पहुंच जाएंगे और डाउनलोड कर सकते हैं उसमें। तो इसके बाद में मैं सोचता हूं आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर ये सारी जानकारी मिल जाएगी, आपको कहीं इधर-उधर जानकारी लेने की जरूरत नहीं है। और ये सारी की सारी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन है, कट ऑफ वगैरह है वो मैंने Counselling वेबसाइट से लिया है, तो इसमें बिल्कुल ही एक्यूरेट है ये जो है। और इसके अलावा आप इन लिंक से भी इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही आप ये बुक डाउनलोड करेंगे और डाउनलोड करते समय जो मोबाइल नंबर देंगे उस पर हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। ये बुक पब्लिश करने का मकसद यही है कि हर एक स्टूडेंट को ऑथेंटिक और सही समय पर सही जानकारी एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल सके। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। आप चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस नीट रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं, mbbs रिलेटेड जो स्टूडेंट mbbs कर रहे हैं उनके रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है हमारे चैनल पर समय-समय पर अपलोड होती रहती है। तो ये चैनल आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट को इसके बारे में मालूम चल सके और उसका फायदा वो ले सकें। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।